राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूँ कि पापांकुशा एकादशी कब है। बंधुओं, पापांकुशा एकादशी आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की ग्यारस तिथि को आती है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन श्री हरि की पूजा करने वाले के सभी पाप समाप्त हो जाते हैं, अर्थात जो श्री हरि की पूजा करता है वह व्यक्ति पापों से मुक्त हो जाता है। बंधुओं, हर मनुष्य से दिन में जाने अनजाने में बहुत से पाप होते हैं। जो कोई भी पापांकुशा एकादशी का व्रत कर लेता है उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। बंधुओं, पापांकुशा एकादशी आश्विन शुक्ल पक्ष की ग्यारस तिथि को आती है। पापांकुशा एकादशी व्रत करने वाले की सभी इच्छाएं भगवान विष्णु पूरी कर देते हैं। बंधुओं, आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पापांकुशा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन व्रत करने वाले को यमलोक की यातना नहीं सहनी पड़ती। बंधुओं, पापांकुशा एकादशी 2023 में कब है? बंधुओं, पापांकुशा एकादशी 2023 में 25 अक्टूबर को है। पद्म पुराण के अनुसार जो व्यक्ति स्वर्ण, तिल, भूमि, गौ, अन्न, जल, जूते और छाते का दान करता है उसे यमराज के दर्शन नहीं होते। उसी प्रकार जो कोई भी पापांकुशा एकादशी का व्रत कर लेता है, ये सारे दान करने के समान उसे फल प्राप्त होता है। बंधुओं, पापांकुशा एकादशी 24 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 25 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होगी। उदय तिथि होने के कारण यह व्रत 25 अक्टूबर को ही रखा जाएगा। पापांकुशा एकादशी व्रत का पारण 26 अक्टूबर को सुबह छह बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह आठ बजकर तैतालीस मिनट तक किया जाएगा। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्ति होने का समय नौ बजकर चौतालीस मिनट है। बंधुओं, पाप अंकुशा एकादशी का महत्व क्या है? पाप अंकुशा एकादशी का व्रत अपने नाम स्वरूप व्यक्ति को पाप से मुक्ति दिलाता है। कहा जाता है पाप अंकुशा एकादशी का निराहार व्रत करने से श्री हरि भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं और भक्तों को कभी भी धन दौलत सुख सौभाग्य की कमी नहीं होने देते। बंधुओं, पाप अंकुशा एकादशी व्रत की पूजा विधि क्या है? पाप अंकुशा एकादशी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठें, स्नान आदि से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प लें। संकल्प अपनी शक्ति के अनुसार लें, जैसे कि यदि आप निव्रत फलाहार करना है या फिर बिना भोजन किए व्रत करना है, उसी प्रकार का संकल्प लें। इस व्रत को रखने वाले को रात्रि में विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ अवश्य करना चाहिए। इस व्रत का समापन द्वादशी तिथि के दिन करना चाहिए। पहले ब्राह्मणों को भोजन कराएं, अन्न का दान दें और दक्षिणा दें और फिर ही व्रत का पारण करें। बंधुओं, व्रत के दिन कुछ नियमों का पालन अवश्य करें। बाल आदि ना कटवाएं, ना ही नाखून काटें, किसी जीव की हत्या ना करें, किसी की चुगली ना करें। ऐसा व्रत करने के दिन अवश्य करें। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करना। धन्यवाद। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।